आर्ट अफ लीविंग संस्था भिलाई द्वारा सोमवार को भगवान भोलेनात का अद्भुद और दुरलब महा महांत्र विश्य किया गया। इस आउसर पर उपस्तित जन्समुदाय ने व्रिक्षारूपन करने और व्रिक्षारूपन की प्रती दूसरों को जागरूप करने का संकल्पिया। पूरे सावन मास के प्रत्येक सोमवार को भगवान भोलेनात के भक्तो द्वारा कई तरह के महाविश्य किये गया। इसी कड़ी में आर्ट ओफ लिविंग संस्ता भिलाई के द्वारा नगरपालिक निगम भिलाई के वाड़ दो स्थित ज्यान मंदिर आनंद सागर में सावन माह के अंतिम सोमवार को भगवान शिव का अधभुद और दुरलब महामंत्राविश्य किया गया। अधभुद और दुरलब महामिश्य कि विभिन प्रांतों से आये पंडितों ने संपन कराया। अधद्ता पपनच्य लोग। नका रहा इत्रिछंदाहा। शीवहा गनवदे रेवताा। अंधं गनवदे नमहा। ऐकतंताय वित्मए बक्षतंताय दिमए तन्लोको धन्ते प्रजोदया आता। सावन महा के अंतीम सोंबार को आयोजीत हुए इस अद्बुद आयोजन में उपस्तित आर्ट ओव लिविंग संस्ता विलाई के सजस्यों एवं अन्य शर्दालियों द्वारा सावन महीने को देखते हुए महा व्रिक्षा रोपन करने का और दूसरों को व्रिक्षा रोपन के प्रती जागरू करने का संकल्प भगवान भुरेनाथ के समक्ष लिया गया पूरे आयोजन की जानकारी आर्ट ओव लिविंग संस्ता विलाई के अजय शुकला ने नियूश्टीम को दी है पूरे सावन भगवान के किरपा से भरपूर पानी मिला है माना कि अन्य पांत्रों प्रांतों में उत्तर के भार प्रांतों पानी नहीं है कि हमारा 36 गड़ भरपूर पानी मिल रहा है और जो सावन की जो फुहार पढ़ रही बहुत आनंदायक हो रहा है इस बार हमारे आर्टाव लिगूं के रुद्रा विशेक था उसमें पिशेस्ता यह थी कि साउथ से उरीशा से जैंगलोर से पंडित जी लोग आये थे अव देश से ही था कि हमारा प्रदेश हराभरा हो को सालो और साथ में सब लोगों ने प्रकृत कर प्रकृत के दे होता है अब प्रकृत जो है ब्रिक्षे से चलता है तो हम सब लोगों ने ब्रिक्षा रूपकर रूपकर कमी संकल लिया है क्योंकि ब्रिक्ष होगा पानी होगा पानी होगा नदी होगा पुरा जीवन ब्रिक्षों के तब चलता है इसलिए हम लोगों ने प्रिक्ष लगाना है और बिर्च बचाना इसका संकल प्रिया। इस महिने के सोंबार का अपना एक अलग महत्त होता है और इस दिन भगवान भोलेनाथ का अभिशेक करने से इच्छा पूर्ती का वर्दान विप्राप्त होता है। सावन महा के अंदिम सोंबार में आर्ट अफ लिविंग संस्ता भिलाई द्वारा किये गये इस अनूठे अनुष्ठान में उपस्ति जन समुदाय ने भी भगवान भोलेनाथ से अपनी इच्छाओं की पूर्ती की काम ना की एवं विश्व कल्यान की प्रार्त ना की। Grand Asian News के लिए भिलाई से संतो शर्मा की रिपोर्ट